यास 10th class in this video we are going to discuss about quick vision of chapter number 4 ठीक है जी so जो भी 10th class दे बिद चैप्टर नमबर 4 quadratic equations जो अपना reduced slavage है cbsc दा 2020 year दे लई ठीक है जी A session दे लई so उसे regarding जो भी अपने concepts ने 4th chapter दे विचो आने ने so उना दे आपा quicker vision जाने के सारिया types ने जड़ी है ठीक है एक वार आपा cover कर लाँगे एस दिया ते एस तो पहला आपन थोड़ा basic है जड़ा ओ जुरूरी है ठीक है जी basic चीज़ा ने जड़ी है थोड़ी जाने जड़ी है थोड़ी जाना कर लने आपा एससे regarding so first of all आपा गल कर ये ता जो standard quadratic equation चैप्टर ता नाम की है quadratic equation so quadratic equation standard की में हों दिया ठीक है पहली गल आपने याद रखनी है कोई भी equation जेकर ओसदी जड़ी थोड़ी कोड़ी हाइस्ट पावर होएगी ठीक है जी उस दी की होएगी highest power ओ की होएगी 2 ता उसनों अपा की बोलांगे quadratic so standard quadratic equation दीगा ले किती सी में standard quadratic equation की होएगी थोड़ी ax square plus bx plus c equal to 0 जेकर equal to 0 कैदने याँ ता equation बंजन दी हुन दी है जेकर अपा px से नाल डिनोट कर दी है ता polynomial बोल दने याँ ठीक है ना बटे so ax square हुन एथे तुसी देखो जो highest power है ओ की है 2 जेकर highest power 2 है उसनों अपा की बोलांगे quadratic equation so standard quadratic equation है जैनि x square दे नाली भी कुछ लगया हो सक्दा element ठीक है जी कोई भी constant x आएगी उस तो बाद downpower करके so b यानि के कोई constant area नाल भी हो सक्दा x नाल भी so उस तो बाद without x so c या कोई भी constant value हो जेगी तो ठीक है so x से regarding आपा जेकर गलना करिये कोई एक दो ता उससे विचे आपा ही गल कह सकते हैं कि एक quadratic equation होगी highest power 2 है इसलिए मैं लिखता कि highest power की होएगी इसलिए 2 ठीक है so second गल इससे regarding जो अपकर करने है अगर जो अपकर करने हैं हुन देखो और रूर्स के ने होनगे इसलिए दूसरी याल अपकर की ने है roots है, ठीक है जी नि Сी पावर होते हैं किसे चीज altri जी पावर होगी kayak किसी चीज ओनने ही ओसते roots ने जिटे उख सेट पावरे त्वा कि अविया सब्सागाजि तू रूट्स मिलनेंगे, सो ये कली-कली गल, MCQ वह एक तरीक है ठीक है, ठीक है ठीक है, क्योंकि अच्छा कॉंसेप्ट है, अपर बेस बिल्ड कर रहे हैं, सो देखो, पहला कल की किती है, अपने के कोई भी क्वाट्रेटिक एक्वेशन, विद पावर 2, स्टेंडर्ड आपने है, इस सो बात पघल कर गें, देखो, जैर्ध आँर्प्र ूट्स निकले, मलो कोई भी एक इक्वेशन, दित्ती होए था और उसे दो रूट्स निकले ता उदना दो रूट्स सा कोई sum भी होएगा कोई product भी होएगा याद रखना अपने ठीक है जी so standard equation दे विचे अपने याद रखना कोई sum भी होएगा कोई product भी होएगा उस चीज़ जा so जेकर अपने समधी गल करिए उसे लिए अपने गल्याद रखने एक कि x square minus sx plus p equal to 0 यानि कि अपने इसनों independent 1 करना इससा जो थोड़ कोड़ variable दे नाल जो x variable दे नाल constant होएगा न 1 होएगा ठीक है जी independent करने इसनों ता रूल अपलाई होएगा x square minus sx plus p यानि कि हुन थोड़ एक कोड़ की होजेगा आवली चीज़ है जड़ी ओ सम होजेगी जो x नाल लगी होई है एक ही होजेगी तो अदा सम होजेगी ते जो constant value इदर आजेगी ओ थोड़ एक कोड़ की होजेगा product होजेगा किसे भी value दे ठीक है जी तो सम अपने कोल की होजेंदा होंदा नेक्टीव ओफ दिस ओके पड़क्ता इड़ अपने कोल as it is जो value है बट ये ओस टाम अपली के बला है जोदो है अपा independent कर लांगे ठीक है जी अगली काल अगली काल अपा कर दे है टाइप्स हुन अपा टाइप्स से आए ज ये दो values find करने तरीके different हो सक देने सो पहला method है जीड़ा ओभी तो नदसना के दो roots roots वोई भी find करने जाए जीरो find करने है पहला method है अपना factorization method ठीक है जो तोड़े chapter दे according है ठीक है जी factorization method हो जन्दा होंदा या अपा कि में root find कर सक देया by completing of squares method completing of squares method या number three थे quadratic formula ठीक है जी quadratic formula इससे नाड़ भी अपा कर सकते है ठीक है जी discriminant the use करके अपने solve करांगे quadratic formula नो सो हुन देखो first type की है 30 की मेरे question तिड़े हैगे ने exam दे ली हुन reduce ले बस ते according बढ़े ने ठीक है जी type equation बन सकते ने बस ओ है कि ने कि मैं check weather पुछा जा सकता कोई equation देखे कि एह equation है जड़ी quadratic है या नहीं equation जो है quadratic और not quadratic के quadratic है equation या quadratic नहीं है ठीक है so एमें दी कोई equation दे दिती गई ठीक है जी ठीक है for example so अपा सब्सक्राइब करवा के देख लांगे के ही quadratic बढ़ दिया या नहीं बढ़ दियागी उस सुबाद अपनों पता लग जेगा क्योंकि multiply करवा के subtract करवा के सारा कुछ करवा के उस सुबाद जेकर ता highest power 2 रहेगी जेकर highest power 2 रहेगी ता ही quadratic होगी जे highest power 2 ना रही देन ही quadratic नहीं होएगी सब तो पहला multiply करवा हो इस ती इस दा left hand side करिए then x xd multiplication with this 2x plus 1 एस तो बाद minus 3 minus 3 रहे multiply भी सेम देना लिए हो जेगी 2x plus 1 equal to xd multiply ये इस नाल अंदर करवातांगे ठीक है ना हुन देखो जेकर xd 2x नाल करवाई ये था 2x square xd 1 नाल करवाँ मांगे था x 3 रहे 2x नाल करवाँ म minus 6x minus 3 धी 1 नाल करवाँ मांगे minus 3 equal to xd x नाल करवाँ मांगे x square xd 5 नाल करवाँ मांगे 5x हुन एस चीज़नों अपां एधर ले आन्या लेफ्ट साइड ते ठीक है जी सो 2x square plus x minus 6x minus 3 आवाड़ा ट्रांसफोर्स होके एधर negative आज़ूगा आवाड़ा भी negative आज़ूगा equal to 0 सो हुंते हां दो अपाने कुछ भी चेक करन दी जुरूरत नहीं हो अपनों अपनों आचीज देखन दी जुरूरत हा देखो x square देविच बन दीगे form 3 ठीक है 2x square देविच अपा x square minus कर दिए ता 1x square रहे गया ना अर देखो 2x square 1x square minus होगे उस तो पाद x आलिया values plus x minus 6x यान 3 minus 6 equal to 0 हुं देखो जड़ी ये value आई था देखो ओ अपने को highest power किनी contain कर रहे है square यानिके 2 power contain कर दिया therefore it is quadratic ठीक है जी अपा बोल सकते है it is a quadratic equation ठीक है जी ये तो देखोल की होएगी quadratic equation हा because अपने एकोल value x square दे बिच चागी एस वा second example देख लनने है x से विच वी same है जी ट्राइ कर लो अपा ठीक है x नू multiply करवा मांगया सारी value दे ना x plus 1 दे ना ते उस तो बाद minus 2 नू multiply करवालांग x plus 1 ना equal to same है जी एस से विच x नू एस देना सारी ना ठीक है minus 1 नू भी एस देना सारी देना multiply करवाला x नू करवा मांगे देन x square आजेगा plus x आजेगा minus 2 x आजेगा minus 2 1 minus 2 आजेगा equal to x नू x ना करवा मांगे x square x नू 3 ना करवा मांगे 3 x minus x आजेगा minus 3 आजेगा हुंते हैं 2 देखो बटा x square देना x square cancel हो गया ठीक है यह कोई problem ने इस तो बाद आपा देखिए कि बचया x minus 2x किना बचया minus x बचया so इस सा plus 3x minus x आजएगा plus 2x आजएगा थो डेकोल जैकर 2x आगया अपने कोल then value minus 3 as it is आजएगा उस बाद minus x minus 2 इन्हों इतर ले आईए minus 2x plus 3 equal to 0 minus 2x minus minus 3x plus 1 equal to 0 हुंत्यान दो इत्या x square missing आ जैक्स स्केर missing आ की लिख so no it is not a quadratic equation so इन्हों की बोल दांगे अपा it is not quadratic equation ठीक है जी सो ए quadratic equation तो डी नहीं होएगी yes friends in type 2 type 2 दे विच्छ आपने की करना find the roots of कुई भी अपने कुल quadratic equation given है ठीक है जी इस quadratic equation दे ले अपने roots find करने ने बट रूट्स ने केड़े method देना आल find out करने ने by factorization method ठीक है जी factorization method देना अपने इसमों solve करना सो अपा solution कर दें इससा होण factorization method देना अलकी में factorization method देली सबतो पहला अपने equation लिखी x square minus 3x minus 10 equal to 0 ठीक है जी हुन देखो factorization method देविच अपने main देखना है middle term ठीक है जी आप वाली term है जी इसनों अपने mainly देखना middle term आप इसनों बोल दने है ठीक है जी so middle term साथ एकोल की है minus 3x ठीक है जी minus नों बहुत नहीं देखना minus 3x so सबतो पहला जो step है इसनों किया है सबतो पहला step बेटा इसनों multiply करवाओ coefficients तो इदा coefficient x square दे समने की हो गया 1 क्योंकि कुछ दित्ते ही नहीं होया ता आप 1 मल लगने है ठीक है जी 1 मल लेया जी 1 है ता इसनों तीसरी रखम देखना ठीक है जी जानी के minus 10 नों multiply करवाया ता side लिखलो किया गया इनुप वन मल लिए बेटा वन नूं multiply कराया माइनस 10 नाल ता किया माइनस 10 सो हून त्या अंधेंदी लोड किया विचेड़ा एह अपने कोल माइनस 10 नाया ना बेटा माइनस 10 नाया अपने एस माइनस 3x नू मिल टरन नूं एह जी 2 पार्ट ने विच वं एच वंडना ता कि उनना था जोता प्रोड़क्ट होवे दो एह यां टर्म्स ठीक है जी एह जी नंबर्स जिनना प्रड़क्ट की हो जवे बेटा अहां मल्टिप्लिकेशन यानि कि माइनस 10 हो जवे बट इज़डा सम ठीक है जी अपा कहने है कि एड करके यां सब्ट्रेक जोतारखे ग कर दिया या समलाय या इसा डिफरेंस ठीक है किया जो एड बेटा ओगे मुडल टर्म तर्म्स जी कि में आपवे 2 टर्म्स ठीक है दो टन से यहां find out करना देली सान हूं सब तो पहला त्यान देना पहला है कि जिमें for example यह थे 10 ना बेठा देखो बनाली दो तरीकर अपना आये अपने सब तो पहला ही स्टेप तुसी करना है यहीं मल्टिप्लाइग जीड ही किन्दि कि नहीं है है अपने देख्या माइनस टैन ना है ति ओस मल्टिप्लिकेशन नो की में बनाया जा सगदा दो तृत्य के अनुर बनाया जा सगदा जी एक टैन वान एक फाइब टू टैन ना जुगा ठीक है जी सो हुण ए दो पार्ट से पर्च आपने हुं तेहां देना एं मिल्डल टर्म बस मिल्टल टर्म की बनाणिया बेटा माइनस थी ठीका होन माइनस थी कैमे बन सब्सगती आ इक भाँ आपा इड़ करके देख लेना हुं धिक बाँ इक बाँ सब्ट्रेक्ट करके कि ठीका सो एड करिए जे आपा आवाला पोर्षन लेने है ठीक है जी आंसरता है वाले पोर्षन चोए हुगा बट मैं आ लेना पहला उन्हें ये पोर्षन उजेकर ले लिता जावे ये तरह 10 दे विचे जेकर मैं 1 एड कर दुमा बेटा 11 बन जूगा ठीक है जी की बन जूगा 10 एड करके 11 जे सब्ट्रेक्ट करदा 10 चोवान न था 9 बन जूगा यानि मेरी मिडल टर्म बनी नहीं बनी किसे भी तरिक के नाल सो आ के इस ता मेरा खतम इलिमिनेट करता पाने सेकंड के्स हुन देखू बेटा जेकर 5 ते 2 ऐस नमां प्लस करदा मता मेरा की बन रही हगा 7 जिय माइनस करदा न स्केर की यह यěस एट राइट न अउँ अपा देखिए तव्लस कर्दा नि गळल बनी जेकर मैं माइनस कर्दाम ता मेरा 3 बन रही हा माइनस करके value में 3 आ रही है so therefore मैं की करूँगा x square तो x square है देखना ते एदर minus 10 equal to 0 यह भी है देखना गल्ला सरफ middle term middle term दे विचे minus plus जो भी आ हो एक नहीं लिखना हो दे याद रखे हो गल m नि लिखो ते जड़ा 3 बनाना सी इस नो क्लिमें बना है अपने 5 minus 2 ठीक है जी में अपनी setting आ रही है 5 minus 2 x नो m उतार लो x ठीक है एमें तो तो इस नो set कर ले ना बटा ठीक है जी सारे question नो so एही important step है जड़ा ए step है जेकर एह step अधा हो गया ता अग्जे question करना बहुत ज़्यादा easy है ठीक है जी by factorization method so हुन x square as it is हुन minus 5 minus 5 ते x ठीक है जी ओसो minus नो एदे ना multiply करा मांगे minus 2 नाल ता plus 2 हो आ जुगा x ना रहे गई है minus 10 equal to 0 ए तो बहुत अग्जे step होंदा अग्जे step होंदा होंदा तो डाओ किया है कि अपने पहले हैं दो टर्म से विच्चो common देख ले रहा हूं देखो बेटा x दो नच है इदर दो बार x है यादि x square है यादि कि 2 x इस ने ओसो बार इदर 1 x है यादि x common निकले होगा थो डा ते होर कुछ common था नहीं निकले है सो ब्रैकेट से भी चून किया होगा बेटा ते हां दो जे तुसी x बाहर कट लिया 1 ता उरे 1 x सा बची गया ना square है ओसो माइनस 5 क्योंकि x बार चले गया तक अला 5 ता रही गया ये सो बार बेटा पहले चीज़ होगी ओसो बाद लास्ट राली है दो टर्म थे ना चो common देख लो पलस as it is आज़ी जे माइनस होगी माइनस रखे लंदे बेटा बाहर no problem पलस हुन देखो 2 इद्धर भी है 2 इद्धर भी मिजूद है क्योंकि 2 5 ता 10 होगी ये सी value की हुन दिया x-5 आज़ेडा इस नो common कर लो दो हाँ पासे हो ता रह कि x रह गया बेटा 1 प्लस 2 रह गया equal to 0 हुन दो ना नो equal to 0 रखतो बेटा x-5 equal to 0 x-2 equal to 0 so x equal to 5 आज़ेगा क्योंकि एद्धर जाके plus सा हो जूगा x equal to इद्धर जाके की हो जेगा बेटा ट्रांस्पोर्ड लाएके माइनस सा हो जूगा so अपने को दो values आगी है x नहीं है बेटा 1 x दी value 5 आगी 1 x दी value माइनस 2 आगी ठीक है जी so हुन बहुत त्यान देना लिगल किया अपनी बेटा अपनी गले हित्यान देना लिगा के quadratic सी यानि के अपने को highest power 2 सीगी एदे मतलब एसे किने roots आने सीगे 2 आने सीगे ते factorization देना लूँ अपना find out करते है main factorization की या middle term जो तुसी find out करने है ठीक है जी middle term तो भी नहीं है question solve नहीं हो सकता so that's all for this question